हेलो दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज डे वाइज सीरीज़ में पढ़ेंगे Uttar pradesh में प्रमुख जो खनिज संसाधन है और उनकी उपस्थिति। तो जो भी बच्चे न्यू हैं इस चैनल पर बता दूं, अगर आप uppsc से रिलेटेड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड जीएस का पूरा कंटेंट यहाँ पर मिलेगा। दोपहर एक बजे ये क्लास आती है जो कि latest trend को फॉलो करते हुए जो भी इंपॉर्टेंट topics हैं जीएस के, पूरी जीएस आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके साथ साथ रात को नौ बजे RO roaro2023 के लिए previous year question हो चुके हैं। उसके साथ साथ अब मॉक टेस्ट चल रहा है, मतलब one thousand most important question हम देख रहे हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। दोनों क्लास फॉलो कीजिए। इसके साथ साथ प्लेलिस्ट बनी हुई है, चैनल पर विजिट करेंगे प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वो सारी प्लेलिस्ट आपको फॉलो करनी है। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Uttar pradesh में खनिज संसाधन की अगर खोज, विकास और उद्योगों की स्थापना की बात की जाए तो इसके लिए वर्ष उन्नीस सौ पचपन में सर्वप्रथम भूतत्व एवं खनिकर्म निदेशालय की स्थापना की गई। कब? उन्नीस सौ पचपन में। फिर व-, वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में खनिज आधारित उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए Uttar pradesh राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना की गई। तो Uttar pradesh राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ चौहत्तर में। डेट याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। और उन्नीस सौ पचपन में आप देखेंगे सबसे पहले भूतत्व एवं खनिकर्म निदेशालय की स्थापना होती है। खान एवं खनिज अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन की धारा पंद्रह के अनुसार उप खनिजों के परिहार को नियंत्रित करने हेतु अधिकार प्रदेश सरकारों को दिए गए हैं। इसके अंतर्गत Uttar pradesh में उप खनिज परिहार नियमावली उन्नीस सौ तिरसठ बनाई गई है। Uttar pradesh की पहली खनिज नीति दिसंबर नाइनटीन नाइन्टी एट में घोषित की गई, जिसमें खनिज विकास को उद्योग का दर्जा दिया गया। इस नीति में बारह जिलों को खनिज बहुल क्षेत्र घोषित किया गया, जो निम्न प्रकार के बारह जिले आपको रटने हैं, जहां पर आप देखेंगे खनिज बहुतायत में पाया जाता है। देखेंगे इलाहाबाद, जिसको प्रयागराज बोलते हैं, झांसी, सहारनपुर, Mirjapur, Lalitpur, जालौन, महोबा, sonbhadra, चित्रकूट, चंदौली, Banda और हमीरपुर, ये बारह जिले हैं। एक बार फिर से याद कीजिए, इलाहाबाद, झांसी, सहारनपुर, Mirjapur, Lalitpur, जालौन, महोबा, sonbhadra, चित्रकूट, चंदौली, Banda और हमीरपुर, ये बारह हैं जहां पर खनिज बहुतायत में पाया जाता है। तीस मई दो हज़ार सत्रह को Uttar pradesh सरकार द्वारा सुशासन एवं भ्रष्टाचार मुक्त मूल मंत्रों पर आधारित एक मजबूत तथा पारदर्शी खनिज नीति को मंजूरी प्रदान की गई तीस मई दो हज़ार सत्रह को। अब ये एक लिस्ट दी गई है आपको, इसमें खनिज दिए गए हैं और उनका प्राप्ति का स्थान या फिर जिला बताया गया है।
तो ये लिस्ट आपको क्लास में आज ही प्रिपेयर करनी है और इसको याद करके एक बार लिख के देख लीजिएगा, फिर आपको नहीं भूलेगा। एक दो बार वीडियो रिपीट करेंगे, लर्न हो जाएगा। सबसे पहला खनिज है कोयला और इसका प्राप्ति स्थान है सिंगरौली। कोयला कहाँ से? सिंगरौली से। Bauxite याद रखिए चित्रकूट, कहाँ? चित्रकूट। डोलोमाइट याद करना है sonbhadra में बारी है स्थान, कौन सा है? बारी। sonbhadra में पोटास लवण, इसके लिए आपको प्रयागराज, चंदौली, Banda, झांसी, sonbhadra ये याद रखने हैं। तो प्रयागराज, चंदौली, Banda, झांसी और sonbhadra पोटास लवण यहाँ से मिलता है। फिर है एंडलुसाइट, ये है sonbhadra और Mirjapur. कहाँ पर? sonbhadra और Mirjapur. फिर है पायरोफिलाइट, पायरोफिलाइट मिलेगा झांसी, lalitpur, महोबा और हमीरपुर। झांसी, lalitpur, महोबा और हमीरपुर से पायरोफिलाइट। सिलखड़ी हमीरपुर और झांसी। पायराइट्स sonbhadra से मिलेगा। Rock phosphate Lalitpur. Fire clay के लिए आपको याद रखना है बांसी मकरी खो, ये मुर्जा Mirjapur में है। बांसी मकरी खो और sonbhadra, Mirjapur और sonbhadra फायर क्ले के लिए। हीरा याद करिए Banda और Mirjapur, Banda और Mirjapur. तांबा बहुत बार पूछा गया है ये, lalitpur सोनराई क्षेत्र, तांबा lalitpur सोनराई क्षेत्र। चूना पत्थर Guruma -kanach बापूहारी, ये Mirjapur में है। और Kajrahat sonbhadra, Kajrahat मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चूना पत्थर याद रखिए, Guruma -kanach बापूहारी Mirjapur में और Kajrahat sonbhadra में। तो Mirjapur और sonbhadra में क्या मिलेगा? चूना पत्थर मिलेगा। ठीक, अगला है सोना, शारदा एवं रामगंगा के रेत में, परसोई क्षेत्र, चकोरिया चरका sonbhadra और बेरवार lalitpur. तो कहाँ कहाँ पर? शारदा और रामगंगा के रेत में मिलेगी। परसोई क्षेत्र देखेंगे चकोरिया चरका ये sonbhadra में और बेरवार फिर क्या है? Lalitpur. बेराइट से याद करिए Mirjapur sonbhadra. तो Mirjapur sonbhadra में आप देख रहे हैं काफ़ी चीज़ें मिल रही हैं, जैसे कि चूना पत्थर हो गया, बेराइट्स हो गए आपने याद किया, एंडालुसाइट हो गया, वो कहाँ पे है ये सारे? Mirjapur और sonbhadra में। ग्रेफाइट याद करना है हमीरपुर में, ग्रेफाइट कहाँ मिलेगा? हमीरपुर में। जिप्सम झांसी और हमीरपुर। सैंडस्टोन Mirjapur, सैंडस्टोन Mirjapur में। डायस्पोर झांसी, महोबा और lalitpur. ग्रेनाइट Banda, हमीरपुर, ललित महो lalitpur, महोबा, झांसी। Banda, हमीरपुर, lalitpur, महोबा, झांसी से ग्रेनाइट मिलेगा। लौह अयस्क lalitpur. Calcite Mirjapur. China clay sonbhadra. Feldspar Jhansi से। सिलीमेनाइट sonbhadra से। गेरू Banda से। Uranium आपको याद रखना है, मिलेगा lalitpur. ठीक है, संगमरमर Mirjapur sonbhadra. तो Mirjapur sonbhadra आपको काफ़ी चीज़ों के लिए याद रखना है। ठीक है, एस्बेस्टस Mirjapur झांसी, बड़गांव क्षेत्र झांसी का एस्बेस्टस मिलेगा। कांच बालू शंकरगढ़ और लोहरगढ़ प्रयागराज का, बरगढ़ Banda का, अलीगढ़ चित्रकूट यहाँ पर मिलेगा। प्रयागराज, Banda और अलीगढ़ चित्रकूट। गेरू Banda ये हम लोग पढ़ चुके हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट खनिज हैं जो आपको याद कर लेने हैं, कहाँ से इनका प्राप्ति स्थान है। दो तीन बार इस लिस्ट को याद करिए, याद हो जाएगा। अब आपको याद रखना है Uttar pradesh में पाए जाने वाले कौन-कौन से खनिज मुख्यतः हैं। जैसे कि मुख्य खनिज में सबसे पहले देखेंगे कोयला, तो कोयला sonbhadra में पाया जा रहा है, ये जिला है sonbhadra. और sonbhadra में आप देखेंगे कौन-कौन सी जगह है, बीना, ककरी, खादिया, कृष्णशिला। लाइमस्टोन की बात करें तो sonbhadra में बिल, मर, मरकुंडी, Kajrahat, भलुआ और Guruma. Kajrahat बहुत ज़्यादा आपको ध्यान में रखना है, तो sonbhadra का बिल, मरकुंडी और Kajrahat, भलुआ और Guruma. उपखनिज है सिल्का सैंड, इसमें देखेंगे इलाहाबाद का बारा और शंकरगढ़, चित्रकूट का बरगढ़। और जिसको पायरोफिलाइट बोल रहे हैं, ये मिलेगा lalitpur, झांसी, हमीरपुर और महोबा। ग्रेनाइट डायमेंशनल स्टोन ये मिलेगा lalitpur में। ग्रेनाइट खंडा जो गिट्टी के फॉर्म में मिलेगा वो lalitpur, झांसी, हमीरपुर और महोबा से। फिर डोलोस्टोन, ये खंडा गिट्टी जो खंडा या फिर गिट्टी के फॉर्म में, ये sonbhadra में मिलेगा डोलोस्टोन। सैंडस्टोन ब्लॉक एवं खंडा, मतलब थोड़े थोड़े गिट्टियों के फॉर्म में भी सैंडस्टोन ब्लॉक में मिलेगा sonbhadra, Mirjapur, प्रयागराज, चित्रकूट, lalitpur और आगरा। बालू देखेंगे बजरी बोल्डर और मिश्रित अवस्था में भी सहारनपुर और बिजनौर से। बालू और मोरम, बालू या फिर मोरम की बात की जाए तो जालौन, हमीरपुर, फतेहपुर, Banda, चित्रकूट, कौशाम्बी, झांसी, lalitpur और sonbhadra से मिलेगा। साधारण बालू की बात की जाए तो प्रदेश के जनपद हाथरस, मेरठ, मुजफ्फरनगर, अमेठी, जौनपुर को छोड़कर सभी जनपदों में मिलेगा क्या साधारण बालू। तो ये हम लोगों ने कुछ प्रमुख जो खनिज हैं Uttar pradesh में पाए जाते हैं उनके साथ साथ उनके प्राप्ति स्थल देखे। इनको क्या करना है, आपको वीडियो मैंने बार बार बोला है कि आप रिपीट करेंगे तो याद हो जाएगा, कुछ खास प्रॉब्लम नहीं होनी है। और आज का ये वीडियो इसी पर बेस्ड है। लगभग इससे प्रश्न एक या दो आपसे बनते हैं और पूछा जाता है। इनमें खासकर आप जैसे कि तांबा हो गया, Bauxite हो गया, ठीक है, इन सबको सेल खड़ी हो गई, इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से याद करिए जहाँ से अक्सर पूछे जाते हैं। previous year question आप देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा कैसे पढ़ना है और कैसे प्रश्न इनसे पूछे जाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। अदर वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना है जिससे आसानी से नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। इसके साथ साथ आप previous year question और टेस्ट सीरीज़ ज़रूर लगाइए और जो पिछली क्लासेस हो गई हैं उनको आप ना भूलें तो रिवाइज़ करने के लिए आप पिछली क्लासेस भी रिपीट करते रहिए, ऐसा ना हो नया पढ़ने के चक्कर में पुराना भी छूट जाए। एग्ज़ाम पास है, अब एक महीने का वक्त है, अच्छी स्ट्रेटजी के साथ आप प्रिपरेशन बेहतर कर सकते हैं। तो ऐसे और वीडियो के साथ मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।